आज मैं class first AMU entrance test के 2017-18 के जो सवाल आए हैं यानी पिछले साल, वो दिखाने जा रहा हूं कि देखिए इसके सवाल कैसे होते हैं। AMU test paper 2017-18। पहला सवाल, write in small letters 1 mark each। ये कैपिटल में दिया हुआ है, इसे स्मॉल में लिखना है, यानी ऑरेंज, टेबल, नाइफ, हार्ट, इसे स्मॉल में लिखेंगे। Question number 2, write the correct spelling of the following 1 mark each। ये देखिए, शूज, ग्रेप्स, गोट, रोज। ये यहाँ पे गलत ऑर्डर में दिया हुआ है, इसे सही ऑर्डर में करना है। Shoes SHOEE shoe, SHOE shoe। यहाँ पे है grapes GRAPES grapes, GOAT goat and ROSE rose। अब क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, write the rhyming word same sound words। Bin का पिन, पैट का कैट, रेड का बेड, टेल का सेल, इस तरह के राइमिंग वर्ड्स हैं ये। क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, identify the following pictures 1 mark each। इस पिक्चर को पहचान कर लिखना है। This is a ball, this is a goat, this is a glass, this is a ear. Write T for true, F for false, 1 mark each. Do not play with knife, false. Brush your teeth daily, true. Do not waste water, true. We should love our country, true. Tick the correct spelling. यहाँ पे ये कुछ फिगर्स दिए हुए हैं, यहाँ पे एक दो स्पेलिंग दिया हुआ है, एक सही है और एक गलत है। इसमें से सही स्पेलिंग को आपको टिक करना है। लायन, देखिए LION lion, ये correct. Pen PEN pen, frock FROCK frock, P PEA P. Write the opposite of the following 1 mark each। इसका अपोजिट लिखना है। टॉल का शॉर्ट, हैप्पी का सैड, बिग का स्मॉल, इन का आउट। ये question number 8, tick the correct option. The colour of crow is red, black, यानी यहाँ पे टिक करना होगा black. We smell with our nose, we get eggs from hen.
Horse, H, horse lives in a stable. Next देखिए, fill in the blanks. One who teaches us is called teacher. The day after Sunday is Monday. The sun rises in the east. There are 5 fingers in our hands. इस तरह से के सवालात बच्चों से पूछे जाते हैं। अब यहाँ पे देखिए मैच the following, ये दिया हुआ है, इधर फिगर दिया हुआ है, इधर देखिए नाम दिया हुआ है। अब यहाँ पे देखिए ये क्या है, बत्तख यानी डक है, तो ये यहाँ पे इससे ये मैच कर जाएगा। अब ये देखिए क्या है, बीज है, बी है, ये इससे मैच कर जाएगा, ये ईयर है इससे मैच कर जाएगा, ये प्लेन है, यहाँ एरोप्लेन से ये मैच कर जाएगा। अब देखिए यहाँ पे answer the following, 1 mark each ये भी है। How many months are there in a year? 12। Which is the national bird of India? Peacock. What is the name of our country? India. Who stitches our clothes? Tailor, master. अब देखिए कुछ ये फिगर दिए हुए हैं, इसके shapes, write the shapes of the following. A clock, ये कैसा शेप है? सर्कल। कैरम बोर्ड, ये कैसा है? स्क्वायर। ये है 2 मार्क ईच। अब राइट इन फिगर्स, इन्हें फिगर में लिखना है 32, 78, 21, 45। Circle the largest number. अब इसमें बताना है कि इसमें इस ग्रुप में सबसे बड़ा नंबर कौन है। देखिए 79, 2, इसमें सबसे बड़ा नंबर 87, इसमें सबसे बड़ा नंबर 76, इसमें सबसे बड़ा नंबर 91। Write the missing numbers. अब यहाँ पे ये भी 1 मार्क ईच का है, यहाँ पे ये बताना है कि मिसिंग नंबर कौन सा है, यानी 94 है यहाँ पे, 95, 96, 97, उसी तरह से 97 है, 98, 99, 100, उस 20 है, 21, 22, 23, 24, 15 है, 16, 17, यहाँ पे 18, 19। राइट इन वर्ड्स, इसमें वर्ड्स में लिखना है 8 को, 19 को, 57, 33। आंसर नीचे दिया हुआ है। काउंट एंड एड, इसे जोड़ना है काउंट करके। 3 + 3 = 6, 2 + 1 = 3, 5 + 1 = 6, 2 6 = 3 बराबर 9। अब देखिए यहाँ पे दिया हुआ है put the correct sign of greater than और स्मॉलर देन, 1 मार्क ईच का है। अब देखिए इसमें क्या होगा, तो यहाँ पे 17 क्या है, स्मॉलर देन 20, 43 क्या है, greater than 34। 72 क्या है? ग्रेटर देन 65। 15 क्या है? Smaller than 56। Add the numbers, इसे जोड़ करके लिखना है। 5 + 4 = 9, 4 + 6 = 10। Complete the tables, इसे मल्टीप्लाई करना है, गुना करना है। 5 × 4 = 20, 2 2 × 8 16। अब नेक्स्ट देखिए, अब यहाँ 20 सवाल तो ये हो गए, इसमें से आपके ये मैथ थे और उससे पहले ये इंग्लिश के ये भी मैथ्स थे और ये कुछ जीके के सवाल थे। और ये यहाँ से देखिए, ये आप इंग्लिश के सवाल इसे कह सकते हैं, इंग्लिश थे, जीके थे, मैथ्स हो गए। और अब आइए नीचे देखते हैं उर्दू के ये हैं 5 सवाल, मिलाकर लिखिए। आ प्लस the plus मा प्लस ये बराबर आदमी, का प्लस लाम प्लस मा बराबर कलम, टे ये बे लाम टेबल, शीन रे बे ते शरबत। उसी तरह से अलग करके लिखिए, इन्हें अलग अलग करके लिखना है। कुर्सी, का प्लस र प्लस सीन प्लस या कुर्सी। मछली, मीम प्लस चे प्लस हे प्लस लाम प्लस ये मछली। उसी तरह से आ प्लस मा बराबर आम, ते प्लस वाव प्लस ता प्लस अलिफ बराबर तोता। अब यहाँ पे नीचे दिए हुए अल्फाज के मानी उर्दू में लिखना है। गर्ल लड़की, एप्पल सेब, क्रो कौआ, पोटैटो आलू। नीचे दी हुई तस्वीरों को उर्दू में लिखिए। ये गिलास दिया हुआ है, उर्दू में इसे लिखना है। यहाँ पे चांद दिया हुआ है, इसे उर्दू में लिखना है। यहाँ पे आम दिया हुआ है, इसे भी उर्दू में लिखना है। यहाँ पे पेंसिल दिया हुआ है, इसे भी आपको उर्दू में लिखना है। अब आइए देखिए, नीचे दी गई चीज़ों के रंग उर्दू में लिखिए। तोता कैसा होता है? हरा होता है। कौआ कैसा होता है? काला होता है। चावल कैसा होता है? वाइट होता है। घास कैसा होता है? ये हरा होता है। यहाँ सबके यहाँ पे आंसर भी नीचे दिए हुए हैं। तो इस तरह से यहाँ पे आंसर है आपका और ये क्वेश्चन है पिछले साल का क्वेश्चन। तो आप लोग इसे देख लें और पेरेंट्स से गुजारिश है कि इसी पैटर्न पे आप लोग अपने बच्चों की तैयारी कराएं, इंशाअल्लाह कामयाबी मिलेगी आपको। ये सवाल अच्छा लगा तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much.